नमस्कार, प्रभासाक्षी Kartavyapath में आप सभी का स्वागत है। आज के इस Kartavyapath में बात करेंगे कि PM Awas Yojana-शहरी के नौ वर्ष पूरे, लोगों के जीवन में सुगमता, सम्मान को प्रोत्साहन। तो आइए देखते हैं आज के इस Kartavyapath को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, ताकि आप रोज ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण Kartavyapath देख सकें। प्रधानमंत्री आवास योजना-शहरी की नौवीं वर्षगांठ हो रही है। इस मौके पर यह बताना जरूरी है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत तीन करोड़ अतिरिक्त ग्रामीण एवं शहरी घर करोड़ों भारतीयों के जीवन यापन में सुगमता और सम्मान का एक प्रोत्साहन बन रहे हैं। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई वाली सरकार ने पिछले कार्यकाल में योजना को दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक विस्तार दिया था। इससे ये फायदा हुआ है कि स्वीकृत मकानों का निर्माण पूरा हो सका है और लाभार्थियों को चाबी सौंपी जा सकी है। अभी तक जो चार करोड़ से अधिक घर बन चुके हैं, उनमें से एक करोड़ से अधिक घर शहरी गरीबों को दिए गए हैं। अब ग्रामीण एवं शहरी अतिरिक्त घरों के निर्माण का निर्णय राष्ट्र की आवास संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने, प्रत्येक नागरिक के लिए बेहतर गुणवत्ता वाला जीवन सुनिश्चित करने और वंचितों को पक्के घर देने के प्रति तीसरे कार्यकाल में भी केंद्र सरकार की प्रतिबद्धता को दर्शाता है। पीएमएवाई के तहत निर्मित सभी घरों में केंद्र सरकार और राज्य सरकारों की अन्य योजनाओं को मिलाते हुए घरेलू शौचालय, एलपीजी कनेक्शन, बिजली कनेक्शन, सक्रिय घरेलू नल कनेक्शन समेत अन्य बुनियादी सुविधाएं दी जाती हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में कहा गया है कि पात्र परिवारों की संख्या में बढ़ोतरी से पैदा हुई आवास की जरूरतों को यह तीन करोड़ अतिरिक्त मकान पूरा करेंगे, जिसके लिए ग्रामीण और शहरी परिवारों को सरकार सहायता दे रही है। ये आवास योजना गरीबों के साथ साथ महिला सशक्तिकरण को भी बड़ी ताकत दे रही है। बीते नौ वर्षों में जो मकान लाभार्थियों को दिए गए हैं, उनमें से लगभग सत्तर प्रतिशत मकान महिलाओं के नाम पर हैं। इनमें से ज्यादातर महिलाएं वो हैं जिनके नाम पर पहली बार कोई प्रॉपर्टी रजिस्टर हुई है। केंद्र सरकार की सभी के लिए आवास योजना में घर पाकर न सिर्फ लोग सम्मानित महसूस कर रहे हैं, बल्कि इससे उनके आत्मविश्वास में भी बढ़ोतरी हो रही है। प्रधानमंत्री आवास योजना में पक्के मकान के लिए केंद्र सरकार लगातार अपना बजट भी बढ़ा रही है। चालू वित्त वर्ष में जरूरतमंद पात्र लाभार्थियों के लिए अधिक से अधिक पक्के घर बने, इसके लिए दो हज़ार चौबीस पच्चीस के बजट में अस्सी हज़ार छह सौ सत्तर करोड़ रुपए से अधिक की व्यवस्था की गई है। यह घर ऐसे परिवारों को मिल रहे हैं जिनके पास अपना पक्का घर नहीं था। आधुनिक तकनीक वाले लाइट हाउस बनाए जा रहे हैं, जिसमें करीब सोलह लाख मकान बन रहे हैं। PM Awas Yojana ग्रामीण मिलती है ये सहायता। प्रधानमंत्री आवास योजना में केंद्र सरकार जो सहायता देती है उसकी प्रक्रिया और राशि निर्धारित है। पीएमएवाईजी में मैदानी क्षेत्र के लाभार्थियों को एक दशमलव दो शून्य लाख रुपए और पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों, कठिन क्षेत्रों और एकीकृत कार्य योजना जिलों में एक दशमलव तीन शून्य लाख रुपए की वित्तीय सहायता दी जाती है। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, या वित्त पोषण के किसी अन्य संप्रेरित स्रोत के साथ मिलकर शौचालय के निर्माण के लिए बारह हजार रुपए की अतिरिक्त सहायता भी दी जाती है। पीएमएवाईजी परिवारों को अन्य प्रासंगिक योजनाओं के साथ पानी, एलपीजी और बिजली कनेक्शन भी दिए जाते हैं। योजनाओं का सैचुरेशन का प्रयास। जीवन की मूलभूत सुविधाओं के लिए भी वर्षों तक पुरानी व्यवस्था में लोग तरसते रहे हैं। झुग्गी झोपड़ी में जन्म लिया और आने वाली मेरी पीढ़ी भी झोपड़ी में ही रहेगी, इस सोच से देश को बाहर निकालने के लिए मोदी सरकार लगातार काम कर रही है। वर्तमान सरकार पिछले दस वर्षों से योजनाओं के सैचुरेशन का जो प्रयास कर रही है, उसमें PM Awas Yojana बड़ा पहलू है। धर्म, जाति, प्रांत से ऊपर उठकर सभी पात्र लाभार्थियों को आवास दिए जा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कहना है कि जब गरीब के जीवन की मूल आवश्यकताओं की चिंता कम होती है तो उसका आत्मविश्वास बढ़ता है। किराए के मकान की व्यवस्था भी कर रही है सरकार। केंद्र सरकार जिनके पास अपना घर नहीं है, उन्हें सही किराए पर अच्छा घर मिले, इसकी चिंता भी कर रही है। सरकार ने शहरी प्रवासियों, मजदूरों और दूसरे काम करने वालों के लिए किराए के घर की विशेष योजना बनाई है। इसके तहत अनेक शहरों में विशेष कॉम्प्लेक्स बनाए जा रहे हैं, जहां किफायती किराए पर आवास परिसर की शुरुआत केंद्र सरकार कर रही है। इसके एक मॉडल के तहत तमिलनाडु में 18,112 यूनिट समेत कुल 48,113 यूनिट का निर्माण किया जा रहा है। इस योजना में प्रवासियों को उनके कार्यस्थल के नजदीक किफायती दर पर किराए का मकान उपलब्ध करवाया जाएगा। योजना के पहले मॉडल में चंडीगढ़, गुजरात, राजस्थान, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर में मौजूदा सरकारी वित्त पोषित 5,648 आवास शहरी गरीब और प्रवासी के लिए एआरएचसी में परिवर्तित कर दिया गया है। साथ ही 7000 से अधिक खाली घरों को भी एआरएचसी में परिवर्तित करने की प्रक्रिया जारी है। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी से पक्के घर का मालिक बनने वाले करोड़ों परिवारों की कहानी ऐसी ही है। कोई झोपड़ी में तो कोई शहर में झुग्गी में रहने को मजबूर था। लोग अपना घर पाकर आत्मविश्वास से भरपूर महसूस कर रहे हैं। उनका आत्मसम्मान बढ़ चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी खुद कई मौकों पर यह कह चुके हैं कि अपना मकान मिलने की खुशी लोगों में कुछ ज्यादा ही होती है। इसका एक कारण ये भी है कि मकान सिर्फ ईंट सीमेंट से तैयार नहीं होता, बल्कि ये भावनाएं आकांक्षाओं से जुड़ा होता है। घर की चारदीवारी लोगों को सुरक्षा प्रदान करती है। इससे बेहतर कल का भरोसा भी व्यक्ति के जीवन में आता है। आज के लिए इतना ही। अगले Kartavyapath में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।